अस्ति और भवती एक सहित्यकार की ऐसी आत्मकथा जो व्यक्तिकत होती हुए भी सर्व को समर्पित है और इसके कथाकार कहलाते हैं प्रोफेसर विश्वनात प्रसाद तिवारी उनकी आत्मकथा हिंदी की एक निर्दोस आत्मकथा है उनकी जो आत्मकथा आई है अस्ति और भवती अद्भूत है उनकी सामर्थे उनका जन्म 20 जो 1940 को उत्तरप्रदेश के गोरकपुर अब कुशिनगर जिले के राइपूर भैसे ही भेड़ी हारे नामक गाउं में हुआ कालांतर में उन्होंने रचना कर्म और संपाद के जिम्मेदारी निभाने के साथ साथ साहित्य अकाद्मी के अध्यक्ष के रूप में अपने उलेखिनिय कारियों से इसे गरिमा ब्रदान की प्रफेसर विश्वनात प्रसाथ तिवारी का रचना संसार बहुत विस्त्रित है कविता, आलोजना, शुहुद, यात्रा संस्मरण, डाइरी, आत्मकथा जैसे विविद विश्यों पर 50 से भी जाधा पुस्तकें हिंदी साहित्य की धरूहर है उन्हें अनेख राश्ट्रिय अंतराश्ट्रिय सम्मानों से सम्मानित किया गया प्रफेसर विश्वनात प्रसाथ निवारी जी के व्यक्तित्व कृतित्व का एक उद्धात पक्ष है उनके द्वारा संपातित रचना और आलोजना की 33 पत्रे का दस्तावेज पंडित जवाहलाल नहरूर साहित्यकादमी के पहले अध्यक्ष थे तिवारी जी बार्व में अध्यक्ष The way he has built the president of Gandhi ji in paper, you know, it was really wonderful thing साहित्यकादमी की history में ये को उसको हमेशा याद किया जाएगा Maa हमें ढालस देती, घर में आग है तो कोई नहीं आ सकता भूत-प्रेथ उन्होंने जो कारिय किया है वाकई उसको सराहनिय नहीं बलके एतिया से कहना चाहिए हमने देखी मन की जाने कितनी गाठें, इच्छाओं की जखमी पांखें, कह सकते हो तुम हमने इस धारा को अपवित्र किया है ज्यान भी उसका उत्कृष्ट कूटिका है और उसका ज्यान का संक्रमन भी जिसका उत्कृष्ट कूटिका है वही शिक्षवकों में सर्वशेष्ट माना जाता है, यही सिती आचारी विश्वनात परसाथ तिवारी की है. कोई जप्टेगा पास्बुक पर, कोई ढूंड़ेगा लाकर की चाभी, किसी की आखों में चमकेंगे खेत, किसी में गड़े हुए सिक्के, हाय हाय समय, बूढ़ी दादी से उदास हो जाएंगी पुस्तकें. मैंने कभी किसी को पूछने पर भी यह नहीं बताया, कि मेरी फला किताब पढ़िये. लेकिन आब जब कोई पूछता है, तो मैं कहता हूँ मेरी आत्म कथा पढ़ लीजी.